तो चलो गाइस आज बनाएँगे बहुत ज़्यादा टेस्टी आटे के विद तिल के बिस्किट या फिर तिल की मटरी कह लो। तो यहाँ पर ले लिया है मैंने दो कप भर के मैंने लिया है यहाँ पर गेहूँ का आटा और यहाँ पे ले लिया है एक कप मैंने चीनी और एक कप पानी। तो चीनी को पानी के अंदर बिल्कुल नहीं घोलेंगे तो इसको ऐसे ही साइड कर देंगे, बस थोड़ा सा हिला करके। तो इसको साइड कर देंगे, ले लेंगे फिर से वही परात जिसमें आटा था। तो यहाँ पर ले लिए मैंने आधा कप सूजी और वन फोर टी स्पून ले लिया है baking powder, one four teaspoon ले लेंगे इलायची पाउडर और आधा कटोरी मैंने लिया है इसके अंदर तिल। तो यहाँ पर डाल देंगे एक पिंच हम नमक। तो इन सारी चीज़ों को हम अच्छे से मिला लेंगे क्योंकि भी ड्राई इंग्रेडिएंट्स हैं तो इनको अच्छी तरीके से हमें मिलाना पड़ेगा। तो यहाँ पर ले लेंगे हम आधा कटोरी घी, देसी घी। तो आप इसके अंदर ऑयल भी डाल सकते हैं, बस सरसों का तेल मत डालना क्योंकि उसका टेस्ट बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग होता है, इसकी स्मेल जो होती है तो वो बिल्कुल अच्छा नहीं लगेगा। तो यहाँ पर मैंने देसी घी डाल दिया है। तो देसी घी आपको इतना डालना है कि आप जैसे मतलब इसको मुट्ठी में दबाओ तो ये टूटे नहीं। तो इस तरीके से मैं मलते हुए इसका मैंने अच्छे से मैंने मिक्सचर तैयार कर लिया है। तो आप देख सकते हो कितना अच्छा सा मिक्सचर तैयार हो गया है। अब मैं मुट्ठी में बाँध के दिखाऊँगी तो देखो इसकी मुट्ठी बनने लगी है, तो इसका मतलब ये डो बिल्कुल ठीक है। तो हम इसके अंदर जो हमने चीनी का पानी बना के रखा था ना, तो चीनी चीनी हम इसके अंदर डाल देंगे पहले, उसके बाद हम इसके अंदर पानी डालेंगे अगर हमको ज़रूरत पड़ेगी तो। तो मैंने पूरा ये एक कप पानी लिया था विद चीनी के साथ एक कप। तो यहाँ पर पहले मैंने चीनी चीनी निकाल करके डाल दिया कि चीनी वेस्ट ना जाए और चीनी पानी में घुल ना जाए, तो इसलिए मैंने पहले ही डाल दिया है। तो देखो अपने हाथों की सहायता से ना अब मैं इसको अच्छी तरीके से मिला लूँगी ताकि चीनी जो है वो बिल्कुल अच्छे से मिल जाए। तो मतलब ये जो बिस्किट है ना ये इतनी ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होंगे कि बहुत ज़्यादा मतलब इतने ज़्यादा क्रंची बनेंगे। जो मैंने इसमें बेकिंग पाउडर डाला है ना तो उससे तो बहुत अच्छे क्रंचीनेस आएगी और बिल्कुल भी सॉफ्ट नहीं रहने वाले हैं। पंद्रह बीस दिन आप इसको आराम से रख करके खा सकते हो। तो यहाँ पर देखो मैं इसको अच्छी तरीके से अपने हाथों की सहायता से इसका ना बिल्कुल टाइट भी नहीं बनेगा क्योंकि हमने इसके अंदर देसी घी डाला है तो डो तो टाइट हो नहीं सकता इसका, नॉर्मल सा ही इसका डो हमारा बन के तैयार होगा। तो देखो अब मैं इसको ना इस तरीके से मतलब मलते हुए मैं इसको बिल्कुल अच्छे से सेट कर लूँगी। ऐसे भी नहीं करना है जैसे हम आटा मलते हैं बिल्कुल वैसे भी नहीं मलना है कि एकदम लिस लिस ऐसा भी नहीं करना है। बस हाँ इसको अच्छे तरीके से ना एक एक इकट्ठा कर लेना है एक तरीके से। तो देखो इस तरीके से इकट्ठा कर लेना है। तो यहाँ पर अब हम इसको ना दस मिनट के लिए पहले रख देंगे रेस्ट करने के लिए, उसके बाद हम इसका बनाएँगे एक पेड़ा। तो यहाँ मतलब दस मिनट के बाद ही मैंने इसको उठाया था। तो यहाँ पर देखो दस मिनट के बाद मतलब इसका हम एक पेड़ा तोड़ लेंगे और इस तरीके से रख देंगे इसको चॉपिंग बोर्ड पे। तो आप इसको बोर्ड पे रख करके और तेल लगा करके थोड़ा सा तेल या घी लगा करके इसका हम अच्छे से इसको बेल लेंगे जितना भी पतला आपको चाहिए। तो यहाँ पर देखो मैं इसको अच्छे से बेल लूँगी और अब जो इसके एजेस निकले हुए हैं ना साइड में, हम उसको कट कर देंगे क्योंकि हमको चाहिए बिल्कुल परफेक्ट बिस्किट जो बिल्कुल बिस्किट के शेप के होते हैं। तो इसीलिए मैंने इसकी सारी एजेस को निकाल दिया है। तो थोड़ा सा अच्छा भी लगता है देखने में और बनाने में भी ज़्यादा अच्छा लगता है, तो इसलिए मैंने इसकी सारी एजेस को हटा दिया है साइड में क्योंकि वो बहुत ज़्यादा मैसी मैसी लग रही थी, तो इसलिए उन सारों को हटा दिया है। तो इन सबको हटा करके तो मुझे मेरे को तो तिल बहुत ज़्यादा अच्छे लगते हैं। और अगर आपको तिल अच्छे नहीं लगते हैं ना तो जैसे मैंने इसके अंदर डाला है तिल, तो आप ना इसके अंदर गोले का बुरादा डाल सकते हैं या फिर काजू बादाम का पेस्ट मतलब जो मतलब उसका तो थोड़ा सा पाउडर बना कर के भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पर देखो इसी तरीके से ना हम सारे बिस्किट बनाकर तैयार कर लेंगे। तो कितना ज़्यादा टेस्टी लग रहा है ना, तो देखने में मतलब जितना अच्छा लग रहा है ना, आप खाओगे ना तो बहुत अच्छा मतलब फोका फोका बन के तैयार होगा, बहुत ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार होगा। तो इस होली ना आप इसको बना करके ज़रूर खा सकते हो। अब होली पर बनाना, सबको खिलाना, सब बहुत ज़्यादा तारीफ़ तारीफ़ भी करने वाले हैं आप लोगों की अगर आप ये बना कर खिलाते हो तो। मतलब एक अच्छा भी लगता है कि हाँ हम कोई चीज़ बना रहे हैं तो मतलब मीठा ना थोड़ा ठीक ठाक रखना, क्योंकि ये थोड़ा मीठा ही चीज़ अच्छी लगती है मेरे को तो। बाकी आप अपने अकॉर्डिंग रख सकते हो कम या ज़्यादा। तो यहाँ पर मैं इसको बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पर इसको तल लूँगी। तो बिल्कुल लो टू मीडियम ही फ्लेम रखनी है, बिल्कुल हाई नहीं करनी है। अगर आप बिल्कुल हाई कर दोगे ना तो इसके ऊपर बिल्कुल रेडिश सी कोटिंग हो जाएगी और ये अंदर से बिल्कुल नहीं पकेंगे और ज़्यादा टाइम तक भी नहीं चल पाएंगे ये। तो इसलिए बिल्कुल लो टू मीडियम फ्लेम पे इसको पकाना है ताकि ये बिल्कुल मतलब क्रिस्पी क्रिस्पी और बहुत टेस्टी से बन के तैयार हों। तो मतलब आप देख सकते हो कितने ज़्यादा क्रंची और कितने ज़्यादा टेस्टी बन के तैयार हुए हैं। तो आप भी ना इसको बना करके ज़रूर खाना और इस होली पर सभी को बना करके ये ज़रूर खिलाना, क्योंकि इतने ज़्यादा टेस्टी बनते हैं कि आप इसको बिना खाए रह ही नहीं पाओगे। तो आप इसे क्रंचीनेस सुन रहे हो, मतलब कितना ज़्यादा अच्छा साउंड लग रहा है इसका। तो बहुत ज़्यादा क्रंची है। अभी मैं आपको तोड़ करके भी दिखाती हूँ कि कितने ज़्यादा टेस्टी हैं। तो देखने में लग रहे हैं ना बिल्कुल एकदम मतलब बिस्किट, और बिल्कुल होममेड बिस्किट है, ना ही गंदी तरीके से हमने ये बनाए हैं। बेकरी में पता नहीं किस तरीके से बनाए जाते होंगे, वो तो हम देखने नहीं जा रहे हैं ना, तो हम इस तरीके से अपने बच्चों को भी बना करके खिला सकते हैं।
तो अगर आप।
रिफाइंड ऑयल या फिर जो वनस्पति तेल होता है उसको अवॉइड करना चाहते हैं तो आप इसको देसी घी में भी तल सकते हैं। तो ये बहुत ज़्यादा टेस्टी हमारे बनकर तैयार है। तो वीडियो कैसी लगी है मुझे कमेंट करके एक ज़रूर बताना।